दोस्तों, अगर आप Axis Bank के कस्टमर हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, Axis Bank अपने फ़ी और चार्जेज को चेंज करने जा रही है। दोस्तों, अगर आप Axis Bank के कस्टमर हैं तो ये मैसेज आपको मिला होगा जिसमें लिखा होगा fees and charges applicable on Axis Bank saving account has been revise with effective एक अप्रैल 2022। दोस्तों, Axis Bank एक अप्रैल 2022 से सेविंग अकाउंट के अपने फीस और चार्जेज को बढ़ाने वाली है। और दोस्तों, यहाँ लिंक दिया होगा, इस लिंक पे जब आप क्लिक करेंगे तो, तो यहाँ से एक पीडीएफ डाउनलोड होगा, उस पीडीएफ को आप पढ़ के समझ सकते हैं। तो दोस्तों, आइए हम लोग पीडीएफ को देख के समझते हैं इसके फीस और चार्जेस को। तो दोस्तों, सबसे ऊपर में ही लिखा होगा कि important note important notice for saving and salary account holder, और नीचे लिखा होगा the tariff structure for saving salary account is being revise effective first April 2022 detail अंदर। मतलब कि दोस्तों, ये नोटिस जो है सेविंग और सैलरी अकाउंट के लिए है, जो कि 1 अप्रैल 2022 से लागू कर दिए जाएंगे। तो दोस्तों, नोटिस नंबर फर्स्ट में भी दिखा रहा है कि revise of balance required criteria for easy saving and equivalent scheme. मतलब कि दोस्तों, जो इसका बैलेंस मेंटेन करने का जो क्राइटेरिया था उसको जो है चेंज कर दिया गया है। जैसे कि यहाँ डिटेल में दिखा रहा है average monthly balance requirement metro और अर्बन लोकेशन एग्जिस्टिंग अभी मौजूदा जो है दस हज़ार है, लेकिन एक अप्रैल 2022 से इसको बढ़ा के बारह हज़ार कर दिया जाएगा। मतलब कि दोस्तों, जो लोग अर्बन और मेट्रो सिटी से आते हैं और वो Axis Bank के कस्टमर है तो उनको अभी जो है दस हज़ार रुपया मेंटेन करना पड़ता है, लेकिन इसको बढ़ा के एक अप्रैल 2022 से बारह हज़ार कर दिया जाएगा। तो एक अप्रैल 2022 से दस हज़ार के जगह पे बारह हज़ार रुपया मेंटेन करना पड़ेगा। और अगर आपका बैलेंस बारह हज़ार से कम हो जाएगा तो फिर जो है आप पे चार्जेज लगने लगेगा और आपके अकाउंट से पैसा कटने लगेगा। तो दोस्तों, अगर कोई आपके जानने वाला Axis Bank का कस्टमर है तो इस वीडियो को उसके पास शेयर ज़रूर करें, उसको भी पता हो जाए कि एक अप्रैल 2022 से मिनिमम बारह हज़ार रुपये का मेंटेन करना होगा। इसके बाद दोस्तों दूसरा रिवाइज को देखते हैं। यहाँ लिख रहा है कि revision in monthly cash withdrawal free limit for easy saving equivalent scheme. तो दोस्तों, जो मंथली कैश विड्रॉल था पहले जो है दो लाख रुपया था, अब इसको जो है घटा के डेढ़ लाख रुपया कर दिया है। आइए यहाँ डिटेल में देखते हैं। Monthly cash transaction free limit जो अभी एग्जिस्टिंग में जो है फर्स्ट चार ट्रांजैक्शन और दो लाख, मतलब कि पहला जो है चार ट्रांजैक्शन और दो लाख रुपया जो है फ्री है, लेकिन इसको एक अप्रैल 2022 से रिवाइज करके पहला चार ट्रांजैक्शन और डेढ़ लाख रुपया कर दिया गया। मतलब कि ट्रांजैक्शन जो है चार रहेगा, उसमें कम नहीं हुआ है, लेकिन इसका पैसा का जो है कम कर दिया है। पहले जो आप दो लाख रुपया निकाल सकते थे, ट्रांजैक्शन कर सकते थे कैश विड्रॉल, और अब जो है आपको डेढ़ लाख रुपया ही कर पाएंगे पर मंथ। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में। और दोस्तों, जाते जाते आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाएं कि ऐसे ही वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और हम भी मोटिवेट होते रहें। अगर हम मोटिवेट होंगे तो ऐसे ही वीडियो और आपको बना के देते रहेंगे।